जमू संभाग में दस दिलों के युवाओं को सेना में भर्ती करने के लिए इन दिनों सुन्जवा में विशेश भर्ती रैली चल रही है करोना महमारी फैलने के बाद ये पहली भर्ती रैली है जिसके लिए संभाग के करीब 40,000 युवाओं ने आवे दिन किया है सेना में भरती होने के लिए युवाओं में इतना जोश है कि सेना भी उनके तयारी को लेकर है रहान है डेली बेसिस पर दो हजार के आसपास लोगं को टेस्ट किया जा रहा है और यह रहली पंदरा फर्बरी को शुरू ही थी जो कि 6 मार्च को खतम होने जा रही है और पूरे 40,000 जो रिजिस्टर लोग है उनको इसमें टेस्ट किया जाएगा यह रहली जम्मू डिविजिन के 10 डिस्टिक्स के लिए कंड़क्ट की जा रही है और इस रैली में खासियत देखी गई है कि जो लोगों का जो यूथ का जो स्टैंडर्स है ट्रेनिंग स्टैंडर्स हैं यूथ बहुत ही मॉटिवेटेड है इन्थूजियास्टिक है फोर्सिस को जोईन करने के लिए साथ ही साथ बहुत बढ़िया ट्रेंड है जो यहां पर हम इनका क्वालिफाइंग स्टैंडर्स देख रहे हैं तो पहले की बनिस्पत अब बहुत ज्यादा नंबर्स में लोग अलग अलग टेस्ट को पास करे हैं तो इदर शाता है कि लोगों ने जो पिछला साल भर का टाइम था जो कोबिड रिस्ट्रिक्शन का टाइम था वो जहां पूरी दुनिया स्ट्रगल कर रही थी तो जंबन कश्मीर के युवाओं ने उस ताइम को एक ऑपरिचुनिटी में बदलते हुए अपने ट्रेनिंग स्टैंडर्स को अच्छा किया है और जिसकी बदलतों लोग इस ग्राउंड में अच्छा परफॉर्म कर पा रहे हैं इसमें सिर्फ अभी दो दिन और बाकी है तो नेरली फोर थाउजंड मोर यह तो बी टेस्टेट बाकी नेरली 35,000 से ज्यादा लोग टेस्ट हो चुके हैं और उसके बाद फिर इनकी जो अगली कारवाई है जो बेसिकली यहां फिजिकल टेस्टिंग के बाद और मेडिकल वी साथ-साथ चल रहा है तो पूरे 40,000 को इस स्पेसिफाइड पीरिड में टेस्ट किया जाएगा यूथ के लिए यही मैसेज है कि जिस तरिके से इस रैली आपे में ना आएं कि कोई किसी की मदद कर पाए क्योंकि यह बहुत ही ट्रांस्पेरेंट तरीके से कंड़क्ट की जाती है रैली इस और इसमें कोई स्कोप नहीं होता है को कोई किसी की मदद कर सके सो बाहर के लोग पहाते हैं युवाओं को कि मैं कुछ आपकी हेल्प कर दूँगा मैं कर दूँगा जिसका बिलकुल भी स्कोप नहीं है तो युवाओं से यही गुजारिश है कि अपनी स्ट्रेंथ है उसको मजबूत करते जाएं मेहनत करते जाएं और जब भी उन्होंने मन बना लिया है कि रैली अटेंड करनी है तो उसके लिए अच्छे तरी दो हजार युवाओं की शारिरिक माप दंडों की परिक्षा हो रही है हर जिले के युवाओं के लिए अलग से दिन धारत के गए हैं ताकि सब अराम से रैली में हिस्सा ले सके